mutual fund से related complete solution चाहिए तो आप मेरे साथ जूर सकते हो कौन सा mutual fund आपके portfolio के लिए बहतर होगा कौन से mutual fund को आप अपने portfolio से बाहर का रास्ता दिखाओ portfolio का design, allocation कैसा होना चाहिए किस mutual fund में कितना पायसा लगा है investment planning, financial planning, retirement planning को लेगे कोई कवरी हो तो आप मेरे साथ जूर सकते हो जी हाँ description box में जाके पूरा detail चेक करें और detail के basis पे what's up number के through आप मेरे साथ जूर सकते हैं चली आज के वीडियो का क्या visualization होगा मैं आपको बता दू market में कभी गिरावर्ट तो कभी तेजी का रुजहान देखने को मिलता है जी हाँ अगर आज की बात करें तो आज market में 1.17% का तेजी देखने को मिला जी हाँ मैं sensex की बात कर रहा हूँ sensex की बात करें तो यहाँ पे almost 632 point का आज तेजी देखने को मिला पिछले कुछ दिनों से गिरावर्ट था फिर एक दिन तेजी देखने को मिलता है फिर गिरावर्ट और फिर तेजी exactly काफी जादा market confused कर रहा है आज हम यही बात करेंगे market का अगला रुख क्या होगा आज मैं आपके सामने data के basis पे कुछ technical research आपके सामने रखूँगा मैं मानता हूँ कि आने वाले time में market में गिरावर्ट हो सकता है market में दबाव देखने को मिल सकता है लेकिन short duration में यहाँ पे positive momentum देखने को मिल रहा है बहुत ऐसे researcher हैं बहुत ऐसे analyst हैं जो यह कह रहे हैं कि market में यहाँ पे 30-40% का गिरावर्ट हो सकता है यहाँ से 25% का गिरावर्ट हो सकता है लेकिन मेरा कहना यह है कि काफी short duration में अभी यहाँ पे कुछ point देखने को नहीं बिल रहा है काफी short duration में यहाँ पे हम कह सकते हैं कि market एक बार 56-57,000 को जरूर टच करेगा मैं sensex की बात कर रहा हूँ और हो सकता है कि आनेवाले time में वहां से आपको गिरावर्ट देखने को मिले लेकिन अगर यह कहा जाए कि आनेवाले 2-3 महिने के बाद कुछ गिरावर्ट देखने को मिल सकता है तो मैं काफी ज़यदा सहमत हूँगा आज आपके सामने में जो डाटा रखूंगा मैंने कई बार ऐसे डाटापके सामने रखे हैं और आपको समझाने का कोसिस किया है कि मार्केट का रुख कैसा है देखो सेंसेक्स का मैं चार्ट रख रहा हूँ अगर आप चार्ट देखोगे तो इसमें मैं 123 पॉइंट यहां पे मेंशन किया हूँ मैंने पिछले कुछ वीडियो में सेंसेक्स के बारे में डिप्ली रिसर्च रखा था टेकनिकल रिसर्च और उस से गिरावट देखने को मिला और फिर से तेजी देखने को मिला नंबर तीन पॉइंट पर जाएं तो यहां भी गिरावट के बाद कुछ तेजी का रुझान देखने को मिल रहा है अब इस चार्ट में आपको एक पी साइन दिख रहा होगा जी हां यहां पे अगर आप चले तो यहां पर आप कुछ दिन के लिए कुछ तेजी देखने को मिल सकता है उसके बाद 30 के लाइन को टच करके RSI उपर की और बढ़ता हुआ दिख रहा है इट मींज कि अब यहाँ पे थोड़ा सा तेजी का रुझान देखने को मिलेगा और पिछले कुछ वीडियो में जब मैंने सिंसेक्स के बारे में रिसर्च रखा था आपके सामने टेकनिकल रिसर्च तो मैंने बताया था चलिए अगले रिसर्च पे बात करतें एक ऐसा इंडिकेटर M.A.C.D. इंडिकेटर का नाम आपने सुना होगा कई बार मैंने वीडियो में इस इंडिकेटर के हल्प के साथ मैंने आपको बताया है कि मार्केट का मूवमेंट कैसा होगा अब देखो जब जब यहां पे ब्लू लाइन रेड लाइन को क्रोस करके ऊपर की ओर जा रहा है वैसे ही नंबर 2 में आप देख सकते हो, यहां भी मार्केट में तेजी का रुजान देखने को मिला है, अगर मैं तीसरे box की बात करूँ तो यहां भी blue line ने red line को cross किया है, तो यहां भी आपको तेजी का रुजान देखने को मिल सकता है, चलिए एक और indicator की बात करते हैं, जी हा आप देख सकते हो, नीचे के line को टच करके market ऊपर की और भाग रहा है, जो middle red line आपको देखने को मिल रहा है, वो यहां पे cross करता हुआ देखने को मिल रहा है, इट मींस कि यहां से tienesY के बाद यहाँ पे ज़्यादा गिरावट देखने को मिलेगा देखो कोई भी exact figure के साथ आपके सामने कुछ point नहीं रख सकता कि हाँ market यहाँ पे 59,200 तक reach करेगा उसके बाद वहाँ से गिरावट start हो जाएगा कोई यह नहीं बोल सकता है कि market यहाँ पे 48,000 point को touch करेगा और वहाँ से आपको तेजी का रुजान देखने को मिलेगा जी हाँ हम थोड़ा आंकड़ों के basis पे कुछ अंदाजा लगा सकते हैं देखो एक indicator का मैंने यहाँ पे help लिया इस indicator के साथ हमें यह देखने क को मिला है कि अगर market यहाँ पे 56,131 को cross करता है तो market में हमें तेजी का रुजान और जादा देखने को मिलेगा और हो सकता है कि market यहाँ पे 59,000 को भी cross करे मैं फिर से बताता हूं देखो अगर यहाँ पे 56,131 को cross करता है और ज़्यादा यहाँ पे आपको positive momentum देखने को अगर यह 56,131 को क्रोस नहीं करता है तो मार्केट में दबाव ऐसा ही बना रहेगा और अपस और डाउन्स आपको थोड़ा बहुत देखने को जरूर मिलेगा तो पिछले कुछ दिनों से मैं टेकनिकल रिसर्च आपके सामने रख रहा हूं कि सेंसेक्स का मुवमेंट कैसा क्यूंकि मैं डाटा के बेसिस पर बात कर रहा हूं हो सकता है कि कुछ 200-300 पॉइंट का आपको ऊपर नीचे देखने को मिलें मैं आपको यह जरूर बता सकता हूं कि जो मैंने आपके सामने डाटा रखा है इस डाटा से आपको 80-90% का एकुरेशी तो जरूर देखने को मिले सकता है